हेलो दोस्तों, welcome back to Road To IIT. So last time हम लोगों ने कोर्स इंट्रोडक्शन का वीडियो देख लिया होगा, आई होप सबने। और हमारा ये नया कोर्स जो है Integral Calculus पे वो लॉन्च हो चुका है और ये भी फुल कोर्स रहेगा। बेसिक डेफिनेशन से स्टार्ट करेंगे, Real मीनिंग समझेंगे और धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। I hope सबको ये सब वीडियो पसंद आ रहे होंगे। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी के लिए हमेशा आप मुझे ईमेल कर सकते हैं roadtoiit12@gmail.com पे। तो चलिए डेफिनेशन से आज हमारा लेक्चर ये स्टार्ट करते हैं। ये लेक्चर थोड़ा बड़ा होने वाला है, बहुत ही अच्छा होने वाला है और आपको इतना मजा आने वाला है कि आप खुश हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। हर एक वर्ड समझना हमेशा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जैसे मैं हर बार समझाता हूँ ऐसे ही मैं समझाऊंगा। Let f be a function that is continuous. पहला वर्ड, पहला important word, it has to be continuous on a closed and bounded interval a comma b. A comma b पे आ, वो है कंटिन्यूअस और ये बाउंडेड है, क्लोज्ड इंटरवल है, ठीक है। ओपन इंटरवल ऐसे रिप्रेजेंट होता है, क्लोज्ड इंटरवल ऐसे रिप्रेजेंट होता है। आई होप सबको ये पता होगा। Then the following limit exist. ये एक Limit हमें दिखाई गई है, limit n tends to infinity sigma i is equal to one to n f of x i minus one into b minus a upon n, where x i, x i क्या है, x i is equal to a plus i by n into b minus a for zero less than or equal to i less than or equal to n. अब आप सोच रहे होंगे भैया ये क्या बोल गया, कुछ भी पता नहीं चला, ठीक है। अब बहुत ही ध्यान से एक एक चीज मेरी ध्यान से समझिएगा। हमें सपोज के दो पॉइंट दिए हैं, एक है पॉइंट हमारा जीरो और एक पॉइंट है हमें तीन, ठीक है। ये दो पॉइंट दिए हैं और इस पॉइंट पे हमें एक फंक्शन का Integration फाइंड करना है। तो पहले Integration है क्या वो समझो। जैसे डेरिवेशन है तोड़ना, तोड़ना बोलते हैं डेरिवेशन को। डेरिवेशन में हम तोड़ते हैं। डेरिवेशन क्या है? डेरिवेशन है स्लोप, डेरिवेशन है रेट ऑफ चेंज, ठीक है। इसी तरह से Integration है जोड़ना, मतलब टू कनेक्ट, ठीक है, to connect, that is it is area. Area word याद रखिएगा, इंटरव्यू में अगर पूछे Integration क्या है तो that is area under the curve, ठीक है, Area under the curve है। कैसे कैसे मैं समझाऊंगा आपको, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, देखिए हम लोगों ने क्या किया कि यहाँ पे देखिएगा n tends to infinity है, ठीक है। अब सपोज के मैं कोई भी ग्राफ एक ड्रॉ करता हूँ, बहुत ही ध्यान से समझिएगा, कोई सा भी ग्राफ हो सकता है, लीजिए ऐसा वाला, चलिए ना क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। और ये जीरो है और ये है मेरा तीन, ठीक है, जो हम लोगों ने इंटरवल लिया है, ठीक है। इतना समझ में आ गया, चलो ठीक है। अब b minus a upon n और n tends to infinity बोला है, मतलब आ, मुझे क्या करना है, ये b minus a मतलब आ, जो पूरी रेंज है, इसको रेंज, अगर मुझे रेंज किसी की भी फाइंड करनी है तो three minus zero that is three, three units की रेंज हो जाएगी, करेक्ट। B minus a क्या है, वो मेरी रेंज है, और उसको मैं n tends to infinity मतलब इतने सारे, इतना बड़े नंबर से डिवाइड कर रहा हूं, तो मतलब क्या होगा, अगर मैं थ्री को सपोज के three into ten to five मतलब तीन लाख से मैं डिवाइड करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, one into ten to minus five, इतना छोटू सा एक लेंथ मिलेगा, ठीक है। तो वो लेंथ मैं यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। उसका थोड़ा बड़ा बड़ा दिखा के मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ये बहुत बड़ा है, इतना बड़ा नहीं मिलेगा, उसको मैं एक अलग कर से कलर से पेंट भी कर रहा हूँ, ठीक है। देखिएगा ये तो ये मैं क्या करूंगा, ये जो मेरा पॉइंट आया है, ये जो मेरा पार्ट आया है, ऐसे मेरे पास कितने हैं, ऐसे मेरे पास ये पूरी रेंज में ऐसे मेरे पास इतने सारे, मतलब three into ten to infinity parts हैं। और मैं क्या कर रहा हूं, इस छोटे से पार्ट का, देखिएगा इस छोटे से पार्ट का मैं कर रहा हूं Integration, मतलब इतने छोटे से पार्ट का मैं एरिया फाइंड कर रहा हूं, ठीक है, एरिया फाइंड कर रहा हूं। और मैं क्या कर रहा हूं, फिर ऐसे मेरे पास कितने हैं, सपोज के मेरे पास इतने हैं, कितने हैं, three into ten to five, तो मैंने इसका एरिया फाइंड कर दिया, सपोज क्या आया वो कुछ भी आ सकता है, सपोज क्या आया एक्स, तो मैं उसको मल्टीप्लाई कर दूंगा three into ten to five से, तो मुझे मिल जा, मिल जाएगा क्या कि टोटल टोटल कर्व का Integration, ठीक है। मैं मल्टीप्लाई करूंगा ऐसा जरूरी नहीं है, अगर एरिया हर जगह का सेम रहा, जितनी भी स्ट्रिप्स मैं ड्रॉ करने वाला हूँ three into ten to five strips, तो अगर उसका एरिया सेम रहा तो मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा। या फिर मैं क्या करूंगा, सपोज कि इसका एरिया मुझे मिला है एक्स, सपोज कि किसी और स्ट्रिप का मिलेगा मुझे वाई, किसी और का मिलेगा जेड, किसी और का मिलेगा डब्ल्यू, कुछ भी मिल सकता है, उन सबका मैं एडिशन करूंगा। और यही यहाँ पे लिखा है, ध्यान से समझिए, यहाँ पे लिखा है sigma I is equal to one to N, मतलब वन से एन तक, यहाँ पहली स्ट्रिप से अंतिम स्ट्रिप तक मैं करने वाला हूं क्या, Integration. समेशन मतलब, समेशन मतलब क्या होता है, एडिशन। मैं क्या करूंगा, हर एक स्टेप स्ट्रिप का जो मुझे Limit मिलने वाली है उसका मैं Integration करूंगा। और वो Integration कैसे डिफाइंड है, एक छोटू से कर्व पे देखिए b minus a by n, multiplication में ये है वो एफ ऑफ एक्स आई, मतलब एकदम छोटू से पार्ट से हम स्टार्ट कर रहे हैं और लास्ट तक जा रहे हैं, ए इज इक्वल टू जीरो से अप टू थ्री तक जाएंगे, और जितने भी छोटू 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 एरिया आएंगे उन सब का हम करेंगे क्या, एडिशन। तो हमें क्या मिलेगा, total area, this much total area मिलेगा, ठीक है। And that area is nothing but the integration of that function between this two point, ठीक है। और ये जो xi है वो कैसे डिफाइन होगा वो भी लिखा है, a plus i by n b minus a. अब i कैसे लेना है, देखिए यहाँ पे भी समझ लीजिए, i अगर मैं जीरो लेता हूँ तो ये जीरो तो i जीरो है तो यहाँ जीरो हो जाएगा, तो क्या बचेगा a, मतलब ये पहली स्ट्रिप आ जाएगी, a मतलब क्या जीरो, तो मतलब ये जो इसके बहुत ही पास वाली ये जो लाइन है वो आ जाएगी, ठीक है, ये लाइन आ जाएगी। और आ, अगर मैं I N रखता हूँ, अगर मैं I N रखता हूँ, देखिए यहाँ पे I N, तो एन एन कैंसिल, तो क्या हो जाएगा a plus b minus a, तो ए कैंसिल तो बी, मतलब कि ये लास्ट जो लाइन है ये वाली थ्री वाली वो लाइन भी आ जाएगी, ठीक है। तो मतलब जीरो रखने पे आती है फर्स्ट लाइन और थ्री रखने पे आती है बी लास्ट लाइन, और ये जो बाकी one two three four five six seven eight, जैसा भी मैं एन की वैल्यू बढ़ाता जाऊंगा तो ऐसे ऐसे इस डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में वो स्ट्रिप बढ़ती जाएगी, और ऐसी मुझे एन नंबर ऑफ, कितनी नंबर, एन नंबर ऑफ छोटू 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 स्ट्रिप मिलेगी, और उन सब का मैं क्या करूंगा, समेशन। यहाँ पे क्या दिखा दिख रहा है आपको, समेशन, और वही मेरा हो जाएगा Integration, ठीक है। बहुत बहुत ही अच्छी चीज है समझने की, आई होप सबको ये समझ में आया होगा। और थोड़ा आगे देखते हैं कि क्या बोल रहा है। देखिए ये प्रॉपर डेफिनेशन है जो हमने पढ़ा अभी तक उसका, देखिए फिर से वही चीज लिखी हुई है। Let f be a function that is continuous, colour दूसरा लेते हैं, that is continuous on a closed and bounded interval, वही आगे लिखा हुआ था a comma b, closed and bounded है, ठीक है। देखिए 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 ये भी देखिएगा, क्लोज्ड है, ठीक है। क्लोज इंटरवल का मतलब क्या होता है? क्लोज इंटरवल का मतलब होता है कि ए और बी उसमें ए, मतलब उसमें गिने चार है, ठीक है। अगर मैं ओपन इंटरवल लेता हूं तो उसका मतलब है कि ए और बी वो इंटरवल के पार्ट नहीं है। देखिए यहाँ पे ये पार्ट है, ठीक है, क्लोज में, इसीलिए हमें, इसीलिए यहाँ पे हमें जीरो और थ्री भी मिल रहे हैं। पता चला आपको? यहाँ पे वैल्यू जीरो और एन पुट करने से हमें ये वैल्यू जीरो एंड थ्री वो दोनों स्ट्रिप भी मिल रही है। क्यों? क्योंकि वो क्लोज इंटरवल है। क्लोज इंटरवल मतलब फर्स्ट और लास्ट पॉइंट भी इंक्लूडेड है। ये Maths और Physics है ना भैया, हर एक लाइन हर एक चीज का मीनिंग होता है, ठीक है, लेकिन हमें समझाया नहीं जाता है। देखिए the number limit n tends to infinity sigma i is equal to one to n f of x i minus one b minus a by n, where x i is equal to a plus i by n into b minus a for zero less than equal to i less than equal to n is called definite integral of f from a to b and is denoted by integration a to b f of x dx, ठीक है। इसको हम कैसे डिनोट बोलते हैं कैसे हैं वो भी याद रखिए। Integration, ये Integration का सिंबल है ऐसे करके, Integration ए, ये this is lower limit, lower limit हमारे जो एग्जांपल लिया था उसमें थी जीरो, बी इज अपर लिमिट, तो दिस इज अपर लिमिट, हमें जो एग्जांपल लिया था उसमें से ये तीन, तो लोअर से अपर बोलते हैं, मतलब Integration ए टू बी, ठीक है, f of x d x, f of x मतलब कि फंक्शन, डी एक्स मतलब कि जिस आ, के रिस्पेक्ट में हम ये कर रहे हैं, जिस लाइन के रिस्पेक्ट में, बहुत ही अच्छा है मैं समझाऊंगा फिर से, जिस एक्सिस के रिस्पेक्ट में हम एरिया फाइंड कर रहे हैं वहां वो ही हम यहाँ लिखते हैं, ठीक है, वो भी आगे आगे समझाऊंगा मैं। इज इक्वल टू ये जो पूरा Integration है वो ये हो जाता है, ठीक है, मतलब limit n tends to infinity sigma i is equal to one to n f of x i minus one into b minus a upon n. अब ध्यान से समझिएगा, एक और स्लाइड आगे जाता हूँ। देखिए यहाँ पे ये समझाया गया बहुत अच्छे से कि ये देखिए एक ग्राफ है, ठीक है, x is equal to zero से x एन तक, ठीक है, इसी तरह से यहाँ पे भी एक ग्राफ है y is equal to f of x x n तक, ठीक है। अब देखो मैंने इसको क्या किया है, ये बहुत बड़ा बड़ा दिखाया है, ठीक है, क्योंकि ये रिप्रेजेंटेशन स्टाइल है। अगर मैं एकदम बहुत ही टाइनी टाइनी स्ट्रिप दिखाऊंगा तो वो तो आपको पता ही नहीं चलेगा। तो यहाँ पे क्या किया है, थोड़ा बड़ा दिखाया है, लेकिन देखिए एन तक, एक्स एन तक, मतलब इतने सारे पार्ट डिवाइडेड है, ठीक है। तो ये सारे पार्ट्स, पार्ट्स का आप देखो एरिया अलग अलग आ रहा है, ठीक है, इसका एरिया डिफरेंट है, इसका एरिया डिफरेंट है, इसका एरिया डिफरेंट है, इसका डिफरेंट है। तो इन सारे एरिया का मैं क्या करूंगा, समेशन, तो मुझे क्या मिलेगा, total area. And total area is nothing but the integration of that function between this two points. I hope सबको ये अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अब देखिए ये थोड़ा आगे बढ़ने से पहले एक और चीज मैं समझा देना चाहता हूँ, बहुत ही अच्छी चीज है, आप आई होप सबको अच्छा लगेगा। यहाँ पे देखिए dx है, ठीक है, अब देखिए समझाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे है a to b f of x d x, ठीक है, ध्यान से देखिएगा dx क्यों लिया है, क्योंकि जो मेरा कर्व है ना, सपोज कि मेरा कोई कर्व है, ये है कर्व, तो मैं जीरो टू थ्री में मैं with respect to x axis में एरिया फाइंड कर रहा हूँ, ठीक है, I am going to find out this area guys, ये एरिया फाइंड कर रहा हूँ, और ये विथ रिस्पेक्ट टू कौन सी एक्सिस है, ये कौन सी एक्सिस है, एक्स, इसीलिए मैंने लिखा है dx। अगर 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 सपोज कि मेरा कर्व हो जाता.
सपोज कि मेरा कर्व है आ, इस तरह से कोई है, इस तरह से कोई कर्व है, ठीक है। और अगर मैं फाइंड करना चाहता हूं ये वाला एरिया, तो मैं क्या लिखूंगा पता है यहाँ पे, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे dy, ठीक है। तो Integration क्या होगा इसका, a to b f of y d y. क्यों? क्योंकि मुझे with respect to y axis find करना है integration. Integration area with respect to कौन से एक्सिस फाइंड करना है, वाई एक्सिस, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, यहाँ पे बच्चे बहुत मिस्टेक करते हैं लेकिन हमें नहीं करनी, इसलिए ध्यान से समझिएगा, ठीक है। With respect to y axis करना है तो हम dy लेंगे, with respect to x axis करना है तो हम dx लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, बहुत ही अच्छा सेंटेंस लिखा हुआ है ये कि भैया हमें जरूरत क्यों पड़ी। Calculus arises out of the efforts of solving two problems following types, कि ये दो चीजें हमें uh, करनी थी, इसीलिए कैलकुलस इंटीग्रल Integration की जरूरत पड़ी है। पहली थी problem of finding a function whenever its derivative is given, मतलब कि सपोज के हमें पता है कि एक्स क्यूब का डेरिवेटिव क्या है, हमने पढ़ लिया ऑलरेडी थ्री एक्स स्क्वायर, लेकिन आपको अगर ऐसा बोल दिया जाए कि भैया ये थ्री एक्स स्क्वायर है, ठीक है, ये थ्री एक्स स्क्वायर दिया है, इसको भूल जाओ, इसको भूल जाओ, तो आप मुझे बताओ कि इसका ये ये किस चीज का डेरिवेटिव है, ये थ्री एक्स स्क्वायर किस चीज का डेरिवेटिव है, मतलब कि ये कहां से, कौन सा फंक्शन था एफ ऑफ एक्स ऐसा कि जिसका डेरिवेटिव ये आया है, ठीक है। तो आई होप आपको पता चल रहा होगा कि मैं किस डायरेक्शन में जा रहा हूं। अल्टीमेटली डेरिवेटिव का जो रिवर्स है, मतलब कि इनवर्स है, वही ऑपरेशन है Integration, ठीक है। और दूसरी चीज कि the problem of finding the area bounded by the graph of the function under the certain condition, ये जो हमने देखा अभी कि integration is nothing but the area under the area bounded by the graph under a certain conditions. Conditions के साथ जो एरिया बाउंड होता है with respect to respective axis, उसे ही हम कहते हैं Integration, ठीक है। आई होप सबको समझ में आया होगा। And this two problem leads for finding the a new theory, a new term, a new area of field in calculus, that is integral calculus, that is integration, ठीक है। तो आई होप सबको ये चीज भी अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये भी बहुत ही अच्छी चीज बोलना चाह रहा है यहाँ पे। वीडियो पूरा देखना है, ठीक है, आधा अधूरा वीडियो नहीं छोड़ना है। देखिए एक ही वीडियो में काफी अच्छे पॉइंट्स मैं कवर अप करवा रहा हूँ यहाँ पे, तो आधा अधूरा नहीं छोड़ना है। इसमें क्या बोला है, integration as an inverse of inverse process of differentiation. मैंने जैसे आपको पहले ही बोला कि हमें पता है कि साइन एक्स का Differentiation कॉस एक्स है, हमें पता है एक्स क्यूब बाय थ्री का Differentiation एक्स स्क्वायर है, हमें पता है ई रेस टू एक्स का भी Differentiation e raise to x है। लेकिन अगर हमें बोल दिया जाए कि भैया कॉस एक्स जो Differentiation है वो आ, ये किस चीज का Differentiation है, मतलब ये आया कहां से, इसका पेरेंट कौन है, तो उसके लिए हमें उसका इनवर्स प्रोसेस करना पड़ेगा, and that process is known as integration, ठीक है। Integration is the inverse process of differentiation. Instead of differentiating a function we are given the derivative of function, मतलब डेरिवेशन दिया है, cos x दे दिया है हमें, and asked to find its primitive, मतलब उसका ओरिजिन क्या है, उसका रियल कहां से, उसका बाप कौन है, वो हमें फाइंड करना है। इट्स ओरिजिनल फंक्शन देखा है, Such a process is called an integration और एंटी Differentiation भी बोलते हैं, ठीक है, ये वर्ड याद रखिएगा, एंटी Differentiation भी उसे बोलते हैं। एंड उसका एग्जाम्पल ये तीन मैं ले रहा हूं अभी तो, और धीरे धीरे हम आगे देखेंगे कैसे है ये आगे काम करता है, ठीक है। इसके बहुत ज़्यादा फॉर्मूलाज है, सारे के सारे फॉर्मूलाज भी हम देखेंगे, ठीक है। तो I hope इतना समझ में आया होगा कि क्यों आया है ये, क्यों हम फाइंड कर रहे हैं, बच्चों को पता ही नहीं होता है। ये चीज़ मैंने Limit में भी बताई थी, ये चीज़ मैंने कंटिन्यूटी में बताई थी कि हम पढ़ क्यों रहे हैं, ठीक है, ऐसे ही पढ़ नहीं रहे हैं, किसी को मजा आ रहा है इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं, उसका एक रीजन है, that's why we are studying this thing, ठीक है। तो I hope सबको ये भी चीज़ समझ में आई होगी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, क्या एक और थोड़ा सेंटेंसेस है, the the anti derivatives और integral of the above cited functions are not unique, ठीक है, मतलब कि ये फंक्शंस जो है उसके डेरिवेटिव यूनिक नहीं है। कैसे, ये क्यों बोल रहा है सेंटेंस, अभी आपको समझ में आ जाएगा, पहले मैं ये पूरा पढ़ लेता हूँ। Actually there exist in infinite many anti derivatives of each of this function which can be obtained by choosing c arbitrary from the set of real numbers, ठीक है। ये क्या बोल रहा है एक्चुअली कि सपोज uh, के मुझे पता है कि cos x, ठीक है, uh, ये किसका Differentiation है, तो हमें पता है कि sin x का Differentiation होता है cos x, ठीक है, ये एक हो गया फर्स्ट वन। अब आप मुझे बताओ sin x प्लस वन का Differentiation क्या होगा, यही होगा। अब आप मुझे बताओ sin x प्लस 1.1 का Differentiation क्या होगा, sin x प्लस 1.1 का, ये भी यही होगा। आप मुझे बताओ sin x प्लस टू का Differentiation क्या होगा, ये भी यही होगा। आप मुझे बताओ sin x प्लस 11 11 11 का Differentiation क्या होगा, ये भी यही होगा। तो यही ये लाइन में कहना चाह रहा है कि एंटी डेरिवेटिव जो है कि इसका एंटी डेरिवेटिव, इसका एंटी डेरिवेटिव इसमें से कोई भी हो सकता है, ये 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 भी हो सकता है, कोई भी फंक्शन हो सकता है, वो हम पे डिपेंडेंट है कि हम कौन सा रियल वैल्यू चूज करते हैं। यहाँ पे मैंने चूज किया है जीरो, यहाँ पे मैंने वन, यहाँ पे वन पॉइंट वन, यहाँ पे टू और यहाँ पे इलेवन इलेवन चूज किया है, ठीक है। तो वो हम पे डिपेंडेंट होता है। इसीलिए जब भी हम एंटी डेरिवेटिव फाइंड करते हैं तब हम प्लस हम कॉमनली लिख देते हैं कि कॉस का, सॉरी कॉस का, कॉस एक्स का एंटी डेरिवेटिव मतलब उसका Integration हो जाएगा आ, क्या बोलते हैं साइन एक्स, ठीक है, प्लस सी, हम प्लस सी लिख देते हैं। और सी जो होता है ये मेरा, इसे हम कहते हैं arbitrary constant and that belongs to real number set that is R. कोई भी आप कांस्टेंट ले लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि कांस्टेंट का Differentiation होता है हमेशा जीरो, तो इसीलिए हम प्लस सी लिख देते हैं, ठीक है। And that is the only reason, पूरा मिटा देता हूं मैं फिर से, एंड सेकंड स्टेटमेंट पढ़ना है मुझे। That is the only reason that c is customarily referred to as arbitrary constant. In fact, c is the parameter by varying which one gets different anti-derivatives or integrals of the given function. जैसे मैंने अभी आपको दिखाया कि c वेरी करने से हमें different values, different anti-derivatives मिलते हैं, ठीक है। तो I hope सबको ये समझ में आया होगा।
और यही चीज यहाँ पे लिखा है कि function with same derivative differ by a constant. बहुत ही अच्छी लाइन है, डायरेक्ट एग्जाम में ये लाइन आएगी, डेफिनेटली लिख दो, ये लाइन डायरेक्टली एग्जाम में आ सकती है। ये लाइन मैं प्रूव करना चाहता हूँ एक पेज लेके, पेज लिया है मैंने। अब मुझे आप बताइए कि e raise to x, e raise to x है, उसका एंटी डेरिवेटिव क्या है? ई रेस टू एक्स है। क्यों? क्योंकि ई रेस टू एक्स का Differentiation भी क्या होता है? E raise to x. I am correct. अब मैं इसमें लिखता हूं प्लस सी, क्योंकि मैंने आपको अभी भी समझाया है कि अगर मैं लेता हूं e raise to x plus zero, suppose कि मैंने ले लिया, इसके ऊपर से मैं लिख रहा हूं e raise to x plus zero, तो भी इसका Differentiation क्या आएगा? यही आएगा। अगर मैं लिख रहा हूं e raise to x plus point five, तो भी इसका Differentiation क्या आएगा? यही आएगा, e raise to x plus ten raise to minus three, again this thing e raise to x plus ten raise to five, एक लाख ले लिया प्लस, तो भी यही आएगा। E raise to x plus मैंने ले लिया सपोज के पच्चीस, तो भी यही आएगा। मतलब कि क्या बोल रहा है, function with the same derivatives differ by a constant. कि आप देखिए ये सारे फंक्शन का डेरिवेटिव है सेम, मतलब सारे का डेरिवेटिव क्या है, ई रेस टू एक्स है। फंक्शन, ये सारे के सारे functions, functions with same derivatives, same derivatives, फिर से बता रहा हूं, functions with the same derivatives differs by a constant. देखिए डिफर्स बाय अ कांस्टेंट, ठीक है। आई होप सबको मजा आया होगा ये लेक्चर में, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है हर एक चीज, ठीक है। और ये लेक्चर थोड़ा बड़ा हो गया मुझे पता है, क्योंकि इसमें ही मैं कवर करना चाहता था, ज़्यादा टाइम इसमें वेस्ट करना नहीं चाहता हूँ मैं। आप प्लीज़ हर चीज़ का एक अच्छे से अपनी लैंग्वेज में नोट्स बनाइए, ये आपको इंटरव्यू में पूछा जाएगा ये सब चीज़ें। मैंने भी इंटरव्यू फेस किया और उसमें आता है ये चीज़ें, कई बार थियोरेटिकल क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। और ये आगे जाके इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग Mathematics आप पढ़ोगे, एमटेक में जाओगे, तब हर जगह ये बहुत यूज होने वाला है। सो प्लीज़ इसको आप लिख दीजिए। So thank you for watching this video guys. Notes बनाते रहिए प्लीज़, Like, Like कर दीजिए आपको अच्छा लगा होगा तो, share and comment, don't forget to subscribe. Next lecture में, नेक्स्ट लेक्चर भी मैं बड़ा ही कर दूंगा, जितने फॉर्मूला है उसको मैं एक ही बार में कवर अप कर दूंगा। नेक्स्ट लेक्चर भी मैं चलो बीस पच्चीस मिनट का कर देता हूँ और उसमें एक ही बार में सारे के सारे फॉर्मूला, फॉर्मूलाज जो है मतलब एंटी डेरिवेटिव्स, आपको मैं क्या बताऊंगा कि सपोज मैं आपको समझाऊंगा कि साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स है तो कॉस एक्स का Integration होगा साइन एक्स, फिर साइन एक्स कॉस एक्स का डेरिवेटिव है माइनस, माइनस साइन एक्स, तो साइन एक्स का Integration, साइन एक्स का Integration हो जाएगा माइनस कॉस एक्स। इस तरह से मैं डेरिवेटिव Integration दोनों साथ में लेके आपको अच्छे से समझा दूंगा और एक ही लेक्चर में खत्म कर दूंगा, सो that कि थर्ड लेक्चर से मतलब फोर्थ लेक्चर से हम सीधा अटैक कर पाए प्रीवियस ईयर्स न्यूमेरिकल पे, ठीक है। और एक दो चीज मुझे बतानी रह गई है कि डिफाइनाइट Integration और इनडिफाइनाइट में क्या डिफरेंस है, वो धीरे धीरे मैं बता जाऊंगा। सो तब तक के लिए धन्यवाद।